ये आपकी आंख को क्या हुआ है?
जी, मुझे लगा कि एक आंख से लक्ष्य भेदन ज़्यादा आसान होता है। <laughs> कल कैंपेन कर रही थी, या थोड़ा सा कॉर्निया पे इंजरी हो गई है, लेकिन एक दो दिन में ठीक हो जाऊंगी।
बांसुरी जी, मैं आपसे शुरुआत इससे करना चाहता हूं कि आप काफ़ी प्रखर रूप से एक मुद्दे पे बोलती आई हैं और वो है अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के ऊपर। और कल ही हाई कोर्ट ने ये कहा है कि जो गिरफ्तारी है वो लीगल है और ईडी की के जो एक्शंस हैं वो पॉलिटिकल नहीं है, वो लीगल एक्शंस हैं। पर आम आदमी पार्टी ने इसके ऊपर कहा है कि वो हाई कोर्ट के ऑर्डर पे विश्वास नहीं रखते हैं और वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और जो जज ने ओपिनियन दी है उससे डिसएग्री करते हैं और कहते हैं संजय सिंह को भी बेल मिल गई थी सुप्रीम कोर्ट से तो इनको भी मिल जाएगी और बीजेपी देश की सबसे बड़ी कॉन्स्पिरेसी रच रही है अरविंद केजरीवाल के खिलाफ।
कितनी दुर्भाग्यपूर्ण बात कह रही है ना आम आदमी पार्टी। मतलब ये हमेशा एक निराधार आरोप लगाते थे जांच एजेंसियों पर, अब ये राजनैतिकरण करेंगे इस देश की न्याय प्रणाली का भी। दिल्ली हाईकोर्ट पर इनको विश्वास नहीं है। इतना डिटेल्ड ऑर्डर कल आया है और ये याचिका इन्होंने लगाई थी, क्योंकि कल जो याचिका लगी थी वो माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी की बेल की याचिका नहीं थी, वो तो ये देखने के लिए थी कि जो गिरफ्तारी है वो वैध है या अवैध है, लीगल है या इलीगल है। कल आप देखिए हाईकोर्ट के ऑर्डर ने दो बातें बहुत स्पष्ट कर दी। उन्होंने सारे तमाम सबूत, सारी एविडेंस देखी। हाईकोर्ट ने हवाला ट्रांजैक्शन के ऑपरेटर्स के बयान देखे, अप्रूवर के बयान देखे, खुद आम आदमी पार्टी के एक कैंडिडेट के बयान देखे और उसके बाद सारे तमाम सबूत देखने के बाद उन्होंने कहा, नंबर वन, अरविंद केजरीवाल जी की बहुत ही अहम भूमिका थी शराब घोटाले में, और ये उन्होंने कहा कि उनकी भूमिका व्यक्तिगत तौर पर भी थी क्योंकि वो आम आदमी पार्टी के मुखिया भी हैं। और दूसरी बात उन्होंने कहा कि जो भी जांच एजेंसियों ने तथ्य रखे हैं उसके कारण ये गिरफ्तारी लीगल है। अब यही अगर मान लीजिए जजमेंट इनके पक्ष में जाता तो तब ये कहते कि नहीं नहीं, हाई कोर्ट में कोई पॉलिटिसाइजेशन नहीं है। और आप यहां तक देखिए, हाई कोर्ट ने भी ये कहा कि हाई कोर्ट केवल कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी देखता है, इलेक्टोरल या पॉलिटिकल मोरालिटी नहीं देखता।
तो क्योंकि ये केस अभी बड़ा इनिशियल फेज में है और आप एक वकील भी हैं, तो अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कि क्या इस स्टेज पे जो आरोप लग रहे हैं अरविंद केजरीवाल पे कि वो करप्ट हैं, is this more political in nature, क्या आपको लगता है एज अ लॉयर कि there are merits in that also?
There are merits in that. और ये मैं एज अ पॉलिटिशियन नहीं, एज अ लॉयर बोल रही हूँ, there are merits in it. और ये तीसरी बार हुआ है। देखिए, जब माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी की interim application for interim protection बहस हो रही थी, तब भी जाकर कोर्ट ने सारी की सारी एविडेंस देख के फिर इंटरिम प्रोटेक्शन देने से मना करा था।
बाद में राउज एवेन्यू कोर्ट ने जुडिशियल कस्टडी उसको भी बढ़ाया था। वो क्यों? क्योंकि उनको लगा this is a fit case for custody. और कल इतना डिटेल्ड जजमेंट दिया है दिल्ली हाई कोर्ट ने, आप देखिए लंबी बहस सुनकर, सारे तथ्य सुनकर, सारे सबूत देखकर ये कहा गया है प्राइमा फेसी एविडेंस जो इस स्टेज पे आप प्राइमा फेसी एविडेंस ही देखेंगे।
जी।
और यहाँ तक उन्होंने ये भी बोला है कि भैया मैटर ऑफ ट्रायल है, आप क्रॉस एग्जामिनेशन में ये सारे के सारे विटनेसेस को क्रॉस एग्जामिन कर सकते हैं, लेकिन प्राइमा फेसी एविडेंस जांच एजेंसियों ने जो अभी तक मटेरियल कलेक्ट करा है उस पर इस्टेब्लिश हो गया है। और केवल अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ नहीं, सुप्रीम कोर्ट का भी ये मानना है कि प्राइमा फेसी एविडेंस एस्टैब्लिश हो गया है माननीय मनीष सिसोदिया जी के खिलाफ। इसलिए ना केवल बेल एप्लीकेशन डिसमिस हुई है, उनकी तो क्यूरेटिव पिटिशन तक honourable supreme court of India ने डिसमिस करी है।
तो आपके हिसाब से अरविंद केजरीवाल ईमानदार नहीं, भ्रष्ट हैं? आप एग्जैक्टली आप, आप this is what you saying.
जो आपने अभी सामने जो कोर्ट ने कहा उस पर तो मैं बिल्कुल कहूंगी कि अब तो ये स्पष्ट है कि माननीय अरविंद केजरीवाल जी भ्रष्ट हैं।
तो उनको रिजाइन नहीं कर देना चाहिए दिल्ली के?
बिल्कुल करना चाहिए, खासकर कि कल जो जजमेंट आई है मोरालिटी के ग्राउंड पर इनको बिल्कुल करना चाहिए। और अगर मैं इनसे पूछना चाहती हूँ कि अगर जेल से सरकार चलाना मॉरल है तो इन्होंने मनीष सिसोदिया जी से क्यों इस्तीफा लिया, इन्होंने सत्येंद्र जैन जी से इस्तीफा क्यों लिया? इतना सब हो जाने के बाद भी सत्ता का ऐसा क्या मोह है माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को कि वो कुर्सी मलक कर बैठे हैं।
Zee News.